नमस्कार। प्रस्तुत है रबीन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गोरा उपन्यास का छत्तीसवां भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं कहानी अब तक। परेश बाबू को ब्रह्म समाज की तरफ से एक चिट्ठी मिलती है, जिस पर ब्रह्म समाज के कई मुख्य लोगों के हस्ताक्षर भी हैं। इस चिट्ठी में यह लिखा होता है कि वो ब्रह्म के बाहर अपनी कन्या का विवाह की सम्मति दे रहे हैं, तो ऐसी हालत में ब्रह्म समाज उन्हें अपनी सदस्यता की श्रेणी में किसी प्रकार नहीं रख सकता। यदि वे अपना विचार बदल लें तो विवाह के पहले पत्र से कमेटी को सूचित करें। परेश बाबू ने कमेटी को पत्र लिख दिया कि यह विवाह अब किसी तरह से नहीं रोका जा सकता। उन्हें जो फैसला लेना हो वह उन्हें मंजूर होगा। आनंदमयी सुचरिता के घर आती है और उससे विवाह संबंधी कामों में मदद मांगती है। आनंदमयी ने विनय और ललिता के लिए एक घर ठीक किया था और वहीं दो चार लोगों की उपस्थिति में विवाह संपन्न होगा। हरिमोहिनी सुचरिता को जाने से मना करती है, परंतु सुचरिता आनंदमयी की मदद को पहुंच जाती है। थोड़ी देर में परेश बाबू ललिता को लेकर वहीं नए घर में आ जाते हैं। वो कहते हैं कि ललिता अपने घर से विदा लेकर आई है। सुचरिता और आनंदमयी परेश बाबू को विश्वास दिलाते हैं कि उसे यहाँ किसी तरह के स्नेह की कोई कमी नहीं होगी। जेल से आने के बाद गोरा के आसपास हमेशा ही भीड़ लगी रहती थी। ऊपर से उसकी अपनी कहानी। परेशान होकर गोरा पहले की तरह गांवों का भ्रमण आरंभ कर देता है। गांव-गांव और जगह-जगह घूमकर वह देखता है कि गांव के लोग कैसे लकीर पीटते हुए चलने के अलावा और कुछ नहीं पहचानते। उनका समाज उनके समाज से कितना भिन्न है। वो अलग-अलग धर्मों के समाज का भी अध्ययन करता है। इधर हरिमोहिनी के घर में जो नया मेहमान कैलाश आया हुआ है, वो सुचरिता की संपत्ति के लालच में ही उससे विवाह करना चाहता है। यह बात तय लगती है। हरिमोहिनी को भी वह ऐसे जताता है कि यह घर उसी का है। वह उस घर का मूल्यांकन भी कर लेता है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। अपने यहाँ बहुत दिन उत्पीड़न सहकर आनंदमयी के पास बिताए हुए इन कुछ दिनों में जैसी सांत्वना सुचरिता को मिली वैसे उसने कभी नहीं पाई थी। आनंदमयी ने ऐसे सरल भाव से उसे अपने इतने समीप खींच लिया था कि सुचरिता यह सोच ही नहीं सकी कि कभी वे उससे दूर या अपरिचित थी। न जाने कैसे सुचरिता के मन को पूरी तरह उन्होंने समझ लिया था और बिना बात किए ही वह सुचरिता को एक गंभीर सांत्वना देती रही थी। सुचरिता ने आज तक कभी माँ शब्द का इस प्रकार उसमें अपना पूरा हृदय उड़ेल कर उच्चारण नहीं किया था। वह कोई काम न रहने पर भी आनंदमयी को माँ कहकर पुकारने के लिए तरह तरह से बहाने खोजकर बुलाती रहती थी।
ललिता के विवाह के सब कर्म संपन्न हो जाने पर थकी हुई बिस्तर पर लेटकर वह बार बार सिर्फ एक ही बात सोचने लगी कि अब आनंदमयी को छोड़कर वह कैसे जा सकेगी। वह अपने आप से ही कहने लगी, माँ माँ माँ। पुकारते पुकारते उसका हृदय भर उठा और आंखों से आंसू झरने लगे। तभी एकाएक उसने देखा कि मसहरी उठाकर आनंदमयी उसके पास आ गई हैं और उसे थपथपाती हुई पूछ रही हैं कि मुझे बुलाया था। तब सुचरिता को याद आया कि वह माँ माँ पुकारती रही थी। वह कुछ बोल नहीं सकी। आनंदमयी की गोद में मुंह छिपाकर रोने लगी। आनंदमयी भी बिना कुछ बोले धीरे धीरे उसका बदन सहलाती रही। उस रात वे सुचरिता के पास ही सोई। विनय का विवाह हो जाने पर तत्काल आनंदमयी विदा लेकर जा न सकी। उन्होंने कहा, ये तो दोनों अनाड़ी हैं, इनकी घर गृहस्थी सवारे बिना मैं कैसे चली जाऊं? सुचरिता ने कहा, माँ तब तो उतने दिन मैं भी तुम्हारे पास ही रहूंगी। उत्साहित होकर ललिता ने भी कहा, हाँ माँ, कुछ दिन सुचि दीदी भी हमारे साथ रहें। यह प्रस्ताव सुनकर सतीश भी दौड़ा आया और सुचरिता के गले से लिपटकर उछलता उछलता बोला, हाँ दीदी, मैं भी तुम लोगों के साथ ही रहूंगा। सुचरिता ने कहा, बख्तियार तेरी जो पढ़ाई है? सतीश बोला, विनय बाबू मुझे पढ़ा देंगे। सुचरिता ने कहा, अब विनय बाबू तेरी मास्टरी नहीं कर सकेंगे। साथ के कमरे से ही पुकार कर विनय ने कहा, जरूर करूंगा, एक दिन में ऐसा क्या निकम्मा हो गया हूं, यह मेरी समझ में नहीं आता। आनंदमयी ने सुचरिता से पूछा, तुम्हारी मौसी नाराज तो नहीं हो जाएंगी? सुचरिता ने कहा, मैं उन्हें चिट्ठी लिखकर पूछ लेती हूँ। आनंदमयी ने कहा, तुम मत लिखो, मैं ही लिखती हूँ। आनंदमयी समझती थी कि यदि सुचरिता स्वयं वहां रहने की इच्छा प्रकट करेगी तो हरिमोहिनी को बुरा लगेगा, लेकिन उनके आग्रह पर हरिमोहिनी अगर नाराज भी हुई तो उन्हीं पर होगी, उसमें सुचरिता की कोई हानि नहीं होगी। चिट्ठी में आनंदमयी ने यही लिखा कि ललिता की नई गृहस्थी ठीक ठीक कर देने के लिए उन्हें कुछ दिन और विनय के घर में रहना होगा। उतने दिन सुचरिता को भी उनके साथ रहने की अनुमति मिल जाए तो बहुत मदद हो जाएगी। आनंदमयी की चिट्ठी पाकर हरिमोहिनी केवल क्रुद्ध ही नहीं हुई, बल्कि उनके मन में एक विशेष संदेह भी उत्पन्न हुआ। सोचा, मैंने लड़के को घर आने से मना कर दिया, इसीलिए अब माँ सुचरिता को फंसाने के लिए चालाकी से जाल फैला रही है। इसमें माँ और बेटे दोनों की साजिश है, यह उन्होंने साफ देख लिया। उन्हें अब याद आया कि आरंभ में ही आनंदमयी के रंग ढंग देखकर वह उन्हें अच्छी नहीं लगी थी। और विलंब न करके जितनी जल्दी संभव हो सके सुचरिता को सुविख्यात राय परिवार में शामिल करके उसकी सुरक्षा की व्यवस्था कर देने से ही हरिमोहिनी राहत पा सकेंगी।
कैलाश को भी यूं कितने दिन रोके रखा जा सकता है? वह बेचारा दिन रात तंबाकू पी पी कर घर की दीवारें काली किए दे रहा था। जिस दिन हरिमोहिनी को चिट्ठी मिली उसके अगले ही दिन वह पालकी पर सवार होकर अपने बैरे को साथ लेकर विनय के घर पहुंची। उस समय निचले कमरे में सुचरिता ललिता आनंदमयी रसोई की तैयारी में लगी हुई थी और ऊपर के कमरे से सतीश के अंग्रेजी शब्दों की वर्तनी और उनके बांग्ला पर्याय रटने की तीव्र स्वर आकर सारे घर को गुंजा रहा था। घर पर उसके गले की ताकत का ठीक अनुमान न होता था, लेकिन यहाँ इस बात का पक्का प्रमाण देते रहने के लिए कि वह अपनी पढ़ाई की बिल्कुल अवहेलना नहीं करता, उसे अपने स्वर को और ऊंचा उठाने के लिए जोर लगाना पड़ता था। हरिमोहिनी को आनंदमयी ने बड़े आदर से बिठाया, लेकिन उस सब शिष्टाचार की ओर हरिमोहिनी ने ध्यान न देकर एकाएक कहा, मैं राधा रानी को लेने आई हूँ। आनंदमयी ने कहा, तो ठीक है, ले जाना, जरा बैठो तो। हरिमोहिनी ने कहा, नहीं, मेरी पूजा अर्चना सब यूं ही पड़ी हुई है, अभी प्रार्थना भी नहीं हुई है, अभी तो मैं बिल्कुल नहीं बैठ सकती। कुछ बातचीत किए बिना सुचरिता लौकी छीलने में लगी थी। हरिमोहिनी ने उसी को संबोधित करके कहा, सुनती हो, देर हो रही है। ललिता और आनंदमयी चुप बैठी रही। काम छोड़कर सुचरिता उठ खड़ी हुई और बोली, चलो मौसी। हरिमोहिनी के पालकी की ओर मुड़ने पर सुचरिता ने उसका हाथ पकड़कर कहा, जरा इस कमरे में तो आओ। दूसरे कमरे में पहुंचकर दृढ़ स्वर में सुचरिता ने कहा, तुम मुझे लेने ही आई हो तो मैं सबके सामने तुम्हें यूं नहीं लौटा सकती, मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ, लेकिन आज दोपहर को मैं फिर यहाँ लौट आऊंगी। बिगड़कर हरिमोहिनी ने कहा, यह कैसी बात है? तो फिर यही क्यों नहीं कहती कि हमेशा यहीं रहोगी? सुचरिता ने कहा, हमेशा रहना तो नहीं मिलेगा, इसलिए जितने दिन उनके पास रह सकती हूँ उन्हें नहीं छोड़ूंगी। इस बात से हरिमोहिनी का हृदय जल गया, लेकिन यह सोचकर कि अभी कुछ कहने का अवसर नहीं है, वह चुप रही। आनंदमयी के पास आकर सुचरिता ने मुस्कुराकर कहा, माँ, तो मैं जरा घर हो आऊं? कोई प्रश्न किए बिना आनंदमयी ने कहा, ठीक है, हो आओ। ललिता के कान में धीरे से सुचरिता ने कहा, आज दोपहर को ही फिर आ जाऊंगी। पालकी के सामने रुककर सुचरिता ने कहा, और सतीश? हरिमोहिनी बोली, सतीश को रहने दो। घर लौटकर सतीश विघ्न बन सकता है, हरिमोहिनी ने यह सोचकर उसके दूर रहने को ही शुभ माना। दोनों के पालकी पर सवार हो जाने पर हरिमोहिनी ने भूमिका बांधने की कोशिश की। बोली, ललिता का तो ब्याह हो गया, चलो अच्छा हुआ, एक लड़की की ओर से तो परेश बाबू बेफिक्र हुए।
यूं शुरुआत करके उन्होंने बताना शुरू किया कि घर में अविवाहिता लड़की का होना कितनी बड़ी जिम्मेदारी है और उसके कारण अभिभावकों को कितनी चिंता लगी रहती है। तुमको क्या बताऊं, मुझे तो और कोई फिक्र नहीं है। भगवान का नाम लेते लेते भी यही चिंता बीच में आ घेरती है। सच कहती हूँ, ठाकुर की सेवा मैं पहले की तरह मन से नहीं कर पाती। मैं कहती हूँ, गोपी बल्लभ सब छीन लेने के बाद अब तूने मुझे किस नए जाल में फंसा दिया। हरिमोहिनी के लिए यह समस्या केवल सांसारिक चिंता की नहीं थी, यह उनके मुक्ति के मार्ग में भी बाधा बन रही थी। उनके इतने बड़े संकट की बात सुनकर भी सुचरिता चुप ही रही। इससे हरिमोहिनी उसके मन की प्रवृत्ति ठीक ठीक नहीं समझ सकी। लेकिन यह जो कहा जाता है कि मौन सम्मति का लक्षण है, इसी कहावत का अनुकूल अर्थ लगाकर उन्होंने सोच लिया कि सुचरिता कुछ कुछ राजी है। हरिमोहिनी ने कुछ ऐसा भाव प्रकट किया कि उन्होंने सुचरिता जैसी लड़की को हिंदू समाज में शामिल कराने के अत्यंत कठिन व्यापार को आसान बना लिया है। अचानक एक ऐसा सुयोग आ गया है कि बड़े बड़े कुलीन ब्राह्मणों के घर के न्योते में उनके साथ बैठने में कोई चूं तक न कर सकेगा। भूमिका के यहाँ तक पहुँचते पहुँचते पालकी घर पर आ पहुंची। दोनों ने द्वार पर उतरकर घर में प्रवेश किया। ऊपर जाते समय सुचरिता ने देख लिया कि ड्योढ़ी के साथ वाले कमरे में कोई अपरिचित आदमी बैरे से बड़े जोर शोर से तेल से मालिश करवा रहा है। उन्हें देखकर भी वह झिझका नहीं, बल्कि विशेष कौतूहल के साथ सुचरिता की ओर ताकने लगा। ऊपर जाकर हरिमोहिनी ने सुचरिता को अपने देवर की आने की सूचना दी। इससे पहले जो भूमिका बांधी गई थी उसके साथ मिलाकर सुचरिता ने इस घटना का ठीक ठीक अर्थ समझ लिया। हरिमोहिनी उसे समझाने लगी कि घर में पाहुने हैं, ऐसी स्थिति में उन्हें छोड़कर सुचरिता का दोपहर को ही चले जाना अभद्रता होगी। जोर से सिर हिलाकर सुचरिता ने कहा, नहीं मौसी, मुझे जाना ही होगा। हरिमोहिनी ने कहा, तब ठीक है, आज के दिन रह जाओ, कल चले जाना। सुचरिता बोली, मैं अभी स्नान करके बाबा के यहाँ खाने जाऊंगी और वहीं से ललिता के घर चली जाऊंगी। तब हरिमोहिनी ने खुलासा करके ही कहा, वह तुम्ही को देखने आया है। लाल होते हुए सुचरिता ने कहा, मुझे देखकर क्या होगा? हरिमोहिनी बोली, जरा सुनो, आजकल के समय में क्या देखे बिना सब काम हो सकते हैं? पुराने समय में तो हो भी जाते थे। तुम्हारे मौन ने तो मुझे शुभ दृष्टि से पहले देखा ही नहीं था। इतना साफ इशारा देने के बाद एक ही साथ हरिमोहिनी ने और भी कई बातें कह डाली। विवाह से पहले लड़की को देखने के लिए किस तरह प्रसिद्ध राय परिवार से अन्नाम बंधु नाम का उनका खानदानी नौकर और ठाकुर दासी नाम की बुढ़िया कहारिन, ये दोनों अपने साथ पगड़ी पहने और लाठी लिए दरबान को लेकर हरिमोहिनी के पीहर आए थे और उस समय अभिभावक कैसे चिंतित हो उठे थे।
और राय वंश के इन नौकरों को खिला पिलाकर और खातिर से प्रसन्न करने के लिए पूरे घर के लोग कैसे व्यस्त हो उठे थे। यह सब बखान करने के बाद हरिमोहिनी ने लंबी सांस ली। अब सब कुछ कितना बदल गया है, हरिमोहिनी ने कहा। कोई विशेष झंझट नहीं है, एक बार पाँच मिनट के लिए मिल लेना। सुचरिता ने कहा, नहीं। यह नहीं इतना दृढ़ और साफ था कि हरिमोहिनी सहम गई। फिर बोली, अच्छा खैर न सही, देखने की कोई आवश्यकता तो नहीं है। यूं कैलाश अच्छा लड़का है, पढ़ा लिखा है, तुम लोगों की तरह ही वह कुछ भी नहीं मानता। कहता है पात्री को अपनी आंखों से देखूंगा। तो तुम तो सबके सामने आती जाती हो, इसलिए मैंने कह दिया कि देख लेना कौन सी बड़ी बात है, एक दिन दिखा दूंगी। लेकिन खैर तुम्हें शर्म आती है तो न सही। इतना कहकर पूरे विस्तार के साथ हरिमोहिनी बताने लगी कि कैलाश कैसा अद्भुत पढ़ा लिखा है, कैसे उसने कलम से एक ही झटके से गांव के पोस्टमास्टर को संकट में डाल दिया था। आसपास के गांवों में जिस किसी का मुकदमा लड़ना होता है या दरखास्त लिखनी होती है तो वह कैलाश की सलाह के बिना एक पग भी नहीं रख सकता। और कैलाश के स्वभाव और चरित्र की तो बात करना ही व्यर्थ है। स्त्री की मृत्यु के बाद वह तो विवाह करना ही नहीं चाहता था। जब सगे संबंधियों ने मिलकर बहुत ज़्यादा जोर डाला तो वह केवल बड़ों के आदेश का पालन करने के लिए ही राजी हुआ है और इस प्रस्ताव के लिए उसे राजी करने में हरिमोहिनी को क्या कम परिश्रम करना पड़ा। वह तो सुनना ही नहीं चाहता था। उसका इतना बड़ा खानदान है और समाज में उसका इतना बड़ा नाम है। सुचरिता उस नाम और मान को कम करने के लिए तैयार नहीं हुई। अपने गौरव और स्वार्थ की ओर उसने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। उसके रवैये से तो ऐसा जान पड़ा कि जैसे उसे हिंदू समाज में स्थान न भी मिला तो उसे कोई परेशानी नहीं होगी। इतनी कोशिश के बाद कैलाश को विवाह के लिए राजी किया जा सका है। सुचरिता के लिए यह कितने बड़े गौरव की बात है, इसे वह मूढ़ समझ नहीं सकी। उल्टे इसमें उसने अपना अपमान ही समझा। आजकल के नए ज़माने के उल्टे चलन से हरिमोहिनी का मन खट्टा हो गया। तब अपना गुस्सा निकालने के लिए बार बार वह गोरा को लक्ष्य करके ताने देने लगी। गोरा अपने को चाहे कितना भी बड़ा हिंदू कहे, चाहे बड़ाई में पड़कर ब्रह्म परिवार की किसी पैसे वाली लड़की से विवाह करे, तो समाज के कोप से उसे कौन बचाएगा? तब दासी लोगों का मुंह बंद करने में ही इनका सारा रुपया चुक जाएगा। सुचरिता ने कहा, मौसी तुम ये सब बातें क्यों कह रही हो? तुम जानती हो इन सब का कोई आधार नहीं है। इस पर हरिमोहिनी ने कहा कि इस उम्र में उन्हें बातों में भुलाना किसी के लिए संभव नहीं है। वह आंख कान दिमाग खोल कर रखती है, सब कुछ देखती है, सुनती है, समझती है। चुप रहती है तो केवल आश्चर्यवश। उन्होंने यह भी कहा कि उनका दृढ़ विश्वास है गोरा अपनी माँ की सलाह से ही सुचरिता से विवाह करने की कोशिश कर रहा है और उस विवाह का असली उद्देश्य भी बहुत शुद्ध नहीं है।
यदि हरिमोहिनी राय परिवार के सहयोग से सुचरिता की रक्षा न कर सकी तो कल को वही सब होने वाला है। सुचरिता सब सहती आई थी, अब और न सह सकी। बोली, तुम जिनकी बात कह रही हो उन पर मेरी श्रद्धा है। मेरा उनके साथ जो संबंध है उसे जब तुम किसी तरह सही रूप में नहीं समझ सकती, तब मेरे पास दूसरा उपाय कुछ नहीं है, सिवाय इसके कि मैं यहाँ से चली जाऊँ। तुम जब शांत हो जाओगी और घर में तुम्हारे साथ मैं अकेली रह सकूंगी, मैं तभी लौटूंगी। हरिमोहिनी बोली, अगर तेरा मन गौर मोहन की तरफ नहीं है और उसके साथ तेरा ब्याह नहीं होने की बात तय है, तब इस पात्र ने तेरा क्या बिगाड़ा है? तू हमेशा कुंवारी तो नहीं रहेगी? सुचरिता ने कहा, क्यों नहीं रहूंगी, मैं विवाह नहीं करूंगी। आंखें फाड़कर हरिमोहिनी ने कहा, क्या बूढ़ी होने तक ऐसे ही? सुचरिता ने कहा, हाँ, मरने तक। आघात पाकर गोरा के मन में एक परिवर्तन आ गया। कैसे सुचरिता उसके मन पर यूं छा गई थी, उसके कारण पर विचार करके गोरा ने यही तय किया कि वह उन लोगों से ज़्यादा मिलता जुलता रहा था, जिससे अपने अनजाने ही कहीं उसने अपने आप को उनके साथ उलझा लिया था। अहंकार से भरकर वह निषेध की सीमा का उल्लंघन कर गया था। यह हमारे देश की पद्धति नहीं है। हर कोई अपनी मर्यादा की रक्षा स्वयं न करता रहे तो वह न केवल जाने अनजाने अपना अमंगल कर बैठता है, बल्कि दूसरे का हित करने की अपनी शक्ति भी गंवा बैठता है। हिलमिल जाने से कोई प्रवृत्तियां प्रबल हो उठती हैं और ज्ञान, निष्ठा और शक्ति को धुंधला कर देती हैं। गोरा ने इस सत्य को केवल ब्रह्म परिवार की लड़कियों से मिलजुल कर ही पहचाना हो, ऐसी बात नहीं थी। आम लोगों से मिलने जाकर भी उसने अपने आप को एक भंवर में फंसा दिया था, लगभग अपने आप को खो ही दिया था, क्योंकि उसके मन में पग पग पर दया उपजती थी। इस दया के वशीभूत वह केवल यही सोचता था कि यह बुरा है, यह अन्याय है, इसे दूर कर देना चाहिए। लेकिन यह दयावृत्ति ही अच्छे बुरे की ठीक ठीक पहचान करने की शक्ति को भी विकृत कर देती है। दया करने की झोंक में आकर हम सत्य को निर्विकार भाव से देखने का सामर्थ्य खो बैठते हैं। करुणा के धुएं से काले पड़कर हल्के रंग भी हमें गहरे दिखने लगते हैं। गोरा ने सोचा, हमारे देश में इसीलिए यह पद्धति चली आई है कि जिस पर सबके हित का भार है उन्हें निर्लिप्त ही रहना चाहिए। यह बात बिल्कुल गलत है कि राजा के लिए प्रजा पालन करना तभी संभव है जब राजा प्रजा के साथ घनिष्ठ रूप से मिल जाए। राजा को प्रजा के बारे में जैसे ज्ञान की ज़रूरत होती है, बहुत मेल जोल से वह कलुषित हो जाती है। इसलिए तो प्रजाजन अपने आप ही अपने राजा को एक दूरी से मंडित रखते हैं। राजा से उनकी संगत का हो जाते ही राजा की कोई ज़रूरत नहीं रहती। ब्राह्मण को भी उसी की तरह दूर और निर्लिप्त रहना चाहिए।
गोरा ने मन ही मन कहा, मैं भारतवर्ष का वही ब्राह्मण हूँ। दस आदमियों से घिरकर, व्यवसाय के कीचड़ में लथपथ होकर, धन के लोभ में पड़कर जो ब्राह्मण गले में शूद्रता का फंदा डालकर अपने ही आप फांसी चढ़ जाता है, उसे गोरा ने शूद्र से भी नीच जाना, बल्कि उसे जीवित मानने से भी इनकार किया। जो शूद्र है, वह अपनी शूद्रता के सहारे ही जीता है। लेकिन ऐसा ब्राह्मण तो ब्राह्मणत्व के अभाव के कारण मुर्दा है, इसलिए अपवित्र है। ऐसों के कारण ही आज भारतवर्ष इतना दीन होकर ऐसी अशुभ अवस्था से गुजर रहा है। अपने मन को गोरा ने इस बात के लिए इतना कड़ा किया कि वह अपने भीतर ही ब्राह्मण के इस संजीवनी मंत्र की साधना करेगा। मन ही मन उसने कहा, मुझे सर्वथा पवित्र होना होगा। मैं उस स्तर पर नहीं खड़ा हूँ जिस पर सब साधारण लोग खड़े हैं। मेरे लिए बंधुत्व आवश्यक सामग्री नहीं है। जिन लोगों के लिए नारी का साथ नितांत आवश्यक होता है, उन साधारण लोगों की श्रेणी का मैं नहीं हूँ। जैसे वर्षा के लिए पृथ्वी सुदूर आकाश की ओर ताकती रहती है, वैसे ही इन सब की आँखें ब्राह्मण की ओर लगी रहती हैं। मैं भी इन्हीं में जा मिलूँगा तो इन्हें बचाएगा कौन? अब तक कभी गोरा ने देव पूजा की तरफ ध्यान नहीं दिया था, लेकिन जब से उसका हृदय शुद्ध हो उठा था, तब से अपने को वह किसी तरह से रोक नहीं पा रहा था। अपना काम उसे नीरस जान पड़ता था और जीवन जैसे अधूरा होकर तड़प रहा था। इसलिए गोरा ने पूजा में मन लगाने की कोशिश की। प्रतिमा के सम्मुख स्थिर बैठकर अपने मन को गोरा पूरी तरह से मूर्ति पर केंद्रित करने की कोशिश करता, लेकिन किसी ढंग से भी अपने भीतर भक्ति को न जगा पाता। बुद्धि के द्वारा वह देवता की व्याख्या करना चाहता, रूपक का सहारा लिए बिना उसे किसी तरह ग्रहण न कर पाता। किंतु रूपक को हृदय की भक्ति नहीं दी जाती, आध्यात्मिक व्याख्यान की पूजा नहीं की जाती। बल्कि जब गोरा मंदिर में बैठकर पूजा करने का यत्न छोड़कर कमरे में बैठकर मन ही मन अथवा किसी से बहस करते समय अपने मन और वचन को भावों की धारा में बह जाने देता, तभी उसके भीतर एक आनंद और भक्ति के रस का संचार होता। फिर भी गोरा ने पूजा नहीं छोड़ी। वह यथा नियम रोजाना पूजा पर बैठता रहा और उसने इसे नियम ही मान लिया। उसने मन को यह कहकर समझाया कि जहाँ भाव के सूत्र द्वारा सबसे मिलने का सामर्थ्य न हो, वहाँ नियम का सूत्र ही मेल बनाए रखता है। गोरा जब जब किसी गाँव में जाता, वहाँ देव मंदिर में प्रवेश करके गंभीर भाव से ध्यान करता हुआ मन ही मन कहता, यही मेरा विशेष स्थान है, एक और देवता, दूसरी ओर भक्त, दोनों के बीच सेतु रूप ब्राह्मण दोनों को मिलता है। धीरे धीरे गोरा को लगने लगा कि ब्राह्मण के लिए भक्ति जरूरी नहीं है। भक्ति विशेषतः जन साधारण की ही चीज़ है। भक्त और भक्ति के बीच में जो सेतु है वह ज्ञान का सेतु है। जैसे यह सेतु दोनों को मिलाता है, वैसे ही दोनों मर्यादा भी निर्दिष्ट कर देता है। भक्त और देवता के बीच विशुद्ध ज्ञान का व्यवधान न रहे तो सभी कुछ विकृत हो जाए।
इसलिए भक्ति विफलता ब्राह्मण के काम की चीज़ नहीं है। ब्राह्मण ज्ञान के शिखर पर बैठकर इस भक्ति के रस को सर्वसाधारण के उपभोग के लिए शुद्ध रखने के लिए तपस्या करता है। संसार में जैसे ब्राह्मण के लिए आराम का योग नहीं है, वैसे ही देवार्चना में ब्राह्मण के लिए भक्ति का योग नहीं है। इसी में ब्राह्मण का गौरव है। संसार में ब्राह्मण के लिए नियम संयम है, धर्म साधना में ब्राह्मण के लिए ज्ञान है। हृदय ने गोरा को मात दी थी। इस अपराध के लिए गोरा ने हृदय के लिए निर्वासन दंड का निश्चय किया। लेकिन अपराधी को निर्वासन में कौन ले जाएगा? वैसा सैन्य कहाँ है? गंगा के किनारे एक बगीचे में प्रायश्चित सभा का आयोजन होने लगा। अविनाश के मन में इस बात का मलाल था कि इस अनुष्ठान में कलकत्ता से बाहर होने के कारण इसकी ओर लोगों का ध्यान उतना नहीं जाएगा जितना जाना चाहिए था। अविनाश जानता था कि अपने लिए गोरा को प्रायश्चित करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है देश के लोगों के लिए, मॉरल इफ़ेक्ट के लिए। इसीलिए यह काम भीड़ में ही होना चाहिए था। लेकिन गोरा उसके लिए राज़ी नहीं हुआ। वह जैसा बड़ा यज्ञ करके वेद मंत्रों के साथ पाठ करके यह काम करना चाहता था, वैसे काम के लिए कलकत्ता शहर ठीक स्थान नहीं था। उसके लिए तो तपोवन ही उपयुक्त होता। मंत्र मुखरित होमाग्नि दीप्त एकांत गंगा तीर पर गोरा उस प्राचीन भारतवर्ष का आह्वान करेगा, जो सारे संसार का गुरु रहा है, और स्नान करके पवित्र होकर उसी गुरु से नवजीवन की दीक्षा लेगा। मॉरल इफ़ेक्ट की फ़िक्र गोरा को नहीं थी। अविनाश ने और कोई उपाय न देखकर समाचार पत्रों का सहारा लिया। गोरा को बताए बिना ही उसने उस प्रायश्चित का समाचार सब अखबारों में भेज दिया। इतना ही नहीं, संपादकीय स्तंभों के लिए उसने एक पूरा प्रबंध भी लिख भेजा, जिसमें उसने इस बात पर ज़ोर दिया कि गोरा जैसे निर्मल तेजस्वी ब्राह्मण को कोई दोष छू नहीं सकता है। फिर भी वह आजकल के पतित भारतवर्ष का सारा पातक अपने कंधों पर लेकर सारे देश की ओर से प्रायश्चित कर रहा है। अविनाश ने लिखा, जैसे हमारा देश अपने दुष्कर्मों के फलस्वरूप विदेशियों के बंदीगृह में दुख भोग रहा है, वैसे ही गोरा ने भी अपने जीवन में स्वेच्छा से कारावास दुख स्वीकार किया। इस प्रकार उसने देश का दुख जैसे अपने कंधों की ओट में ले लिया, वैसे ही देश के अनाचार का प्रायश्चित भी वह स्वयं कर रहा है। इसलिए हे बंगाली भाइयों, भारत के 25 करोड़ दुखी संतानों, इत्यादि इत्यादि। गोरा ये सब लेख पढ़कर झल्ला उठा, लेकिन अविनाश को रोकना असंभव था। गोरा द्वारा उसे फटकारने पर भी वह मानता नहीं, बल्कि और प्रसन्न नहीं होता। मेरे गुरु भावों की इतनी ऊँची दुनिया में रहते हैं, तभी इस मामूली दुनिया की बातें वह नहीं समझते।
बैकुंठवासी नारद की तरह वीणा बजाकर वह विष को पिघलाकर गंगा की सृष्टि कर रहे हैं, लेकिन उस गंगा को धरती पर लाकर सागर संतान की भस्म का उद्धार करने का काम इस दुनिया के भागीरथ का है। वह काम देवलोक के वासियों का नहीं है। ये दोनों काम बिल्कुल अलग अलग है। इसलिए अविनाश की हरकतों पर जब गोरा आग बबूला हो उठता, तब वह मन ही मन कहता, जैसे हमारे गुरु का चेहरा बिल्कुल शिवाजी जैसा है, वैसे ही मन से वह निरे भोलेनाथ हैं। न कुछ समझते हैं, न कुछ व्यवहार का ज्ञान रखते हैं। बात बात में गुस्से से भड़क उठते हैं, तब फिर ठंडे होने में भी देर नहीं लगती। अविनाश के प्रयत्नों के कारण गोरा के प्रायश्चित की चर्चा को लेकर चारों ओर एक बड़ा आंदोलन उठ खड़ा हुआ। गोरा के घर पर उसे देखने और उससे बातचीत करने आने वाली जनता और भी बढ़ गई। रोज चारों ओर से इतनी चिट्ठियां आने लगी कि गोरा ने डाक देखना ही बंद कर दिया। गोरा को लगने लगा कि इस देशव्यापी चर्चा के कारण उसके प्रायश्चित की सात्विकता खत्म हो गई और वह एक राजसिक व्यापार मात्र हो गया। काल की प्रवृत्ति ऐसी ही है। इधर कृष्णदयाल अखबार को छूते नहीं थे, लेकिन यह चर्चा उनके साधनाश्रम में पहुंच गई थी कि उनका बेटा गोरा उनके ही योग्य है, जो इतनी धूमधाम से प्रायश्चित कर रहा है और अपने पिता के पवित्र पद चिन्हों का अनुसरण करता हुआ एक दिन वह भी उन्हीं की तरह सिद्ध पुरुष बन जाएगा। कृष्णदयाल के प्रसाद जीवियों ने यह समाचार और आशा बड़े गौरव के साथ कृष्णदयाल तक पहुंचा दी। गोरा के कमरे में कृष्णदयाल ने कब से प्रवेश नहीं किया था यह कहना जरा मुश्किल है, लेकिन आज वह अपने रेशमी कपड़े उतारकर सूती कपड़े पहनकर एकाएक उसके कमरे में जा घुसे। गोरा वहां नहीं दिख पड़ा तो उन्होंने नौकर से पूछा। नौकर ने बताया कि गोरा पूजा घर में है। हैं? पूजा घर में उसका क्या काम? वह पूजा करते हैं? हड़बड़ाए हुए से कृष्णदयाल पूजा घर में गए तो देखा सचमुच गोरा पूजा पे बैठा है। बाहर से ही कृष्णदयाल ने पुकारा, गोरा। पिता के आने से गोरा आश्चर्यचकित होकर उठ खड़ा हुआ। कृष्णदयाल ने अपने साधनाश्रम में विशेष रूप से अपने इष्ट देवता की प्रतिष्ठा कर ली थी। उनका परिवार वैष्णव था, किंतु उन्होंने शक्ति मंत्र ले लिया था, इसलिए गृह देवता के साथ उनका प्रत्यक्ष योग बहुत दिनों से नहीं था। उन्होंने गोरा से कहा, आओ आओ, बाहर आओ। गोरा बाहर चला आया। कृष्णदयाल बोले, यह सब क्या है? यहाँ तुम्हारा क्या काम है? गोरा ने कोई जवाब न दिया। कृष्णदयाल बोले, पुजारी ब्राह्मण तो है ही, वह तो रोज पूजा करा जाता है, उसी से घर के सब लोगों की पूजा हो जाती है, तुम क्यों इस चक्कर में पड़ते हो?
गोरा ने कहा, इसमें बुराई क्या है? कृष्णदयाल बोले, बुराई तुम क्या जानो, बहुत बड़ी बुराई है। जिसका जहाँ अधिकार नहीं, उस काम में वह क्यों पड़े? उससे तो अपराध होता है, केवल तुम्हारा ही नहीं, घर भर के लोगों का। गोरा ने कहा, आंतरिक भक्ति की दृष्टि से यदि देखें, तब तो देवता के सामने बैठने का अधिकार बहुत थोड़े ही लोगों का होगा। लेकिन आप क्या कहना चाहते हैं कि हमारे उस राम हरि ठाकुर का यहाँ पूजा करने का जितना अधिकार है, मेरा उतना अधिकार नहीं है? कृष्णदयाल गोरा को क्या जवाब दे तत्काल यह न सोच सके। कुछ देर चुप रहकर बोले, देखो, राम हरि का तो धंधा ही पूजा कराना है। धंधे में जो अपराध होता है उसकी ओर देवता ध्यान नहीं देते। वहां भूल पड़ने लगे तब तो धंधा ही बंद कर देना होगा, फिर समाज का काम ही नहीं चल सकता। किंतु तुम तो यह दलील नहीं दे सकते, तुम्हारे यहाँ आने की क्या जरूरत है? जैसे आचार निष्ठ ब्राह्मण के भी पूजा घर में प्रवेश करने से अपराध होता है, कृष्णदयाल जैसे व्यक्ति के मुंह से यह बात नितांत असंगत तो नहीं लगी, इसलिए गोरा कुछ नहीं बोल पाया, बात को पी गया। तब कृष्णदयाल ने कहा, और भी एक बात मैंने सुनी है गोरा, सुनता हूं तुमने प्रायश्चित करने के लिए पंडितों को बुलाया है। गोरा ने कहा, हाँ। एकाएक कृष्णदयाल ने अत्यंत उत्तेजित होकर कहा, मेरे रहते यह किसी तरह नहीं हो सकेगा। गोरा के मन में विद्रोह उमड़ने लगा। वह बोला, क्यों? कृष्णदयाल ने कहा, क्यों क्या? तुम्हें मैंने पहले भी एक बार कहा था कि तुम प्रायश्चित नहीं कर सकते। गोरा ने कहा, कहा तो था, किंतु कोई कारण तो नहीं बताया। कृष्णदयाल बोले, मैं कारण बताने की कोई आवश्यकता नहीं समझता। हम तुम्हारे बड़े हैं, हमारी बात तुम्हें मान्य होनी चाहिए। हम लोगों की अनुमति के अभाव में ये सब शास्त्रीय कर्म करने का कोई विधान नहीं है। प्रायश्चित में पितरों का श्राद्ध करना होता है, क्या यह तुम जानते हो? विस्मित होकर गोरा ने कहा, तो उसमें क्या कठिनाई है? बिगड़कर कृष्णदयाल ने कहा, बिल्कुल कठिनाई है, वह मैं कभी होने नहीं दे सकूंगा। चोट खाकर गोरा ने कहा, देखिए, यह मेरा निजी मामला है। मैंने अपनी शुचिता के लिए यह आयोजन किया है। इसे लेकर बेकार बहस करके आप क्यों तकलीफ पाते हैं? कृष्णदयाल ने कहा, देखो गोरा, हर बात में तुम बहस मत किया करो। यह सब बातें बहस की नहीं है। बहुत सी ऐसी बातें हैं जो अभी तुम्हारी समझ में नहीं आ सकती। मैं फिर तुम्हें कहता हूँ, तुम जो समझते हो कि तुमने हिंदू धर्म में प्रवेश पा लिया है, यह तुम्हारी निरी भूल है। वह तुम्हारे बस का नहीं है। तुम्हारे रक्त की हर बूंद, तुम्हारा सिर से लेकर पैर तक संपूर्ण उसके प्रतिकूल है। हिंदू एकाएक नहीं हुआ जा सकता, उसके लिए जन्म जन्मांतर का पुण्य चाहिए।
गोरा का मुंह रक्तवर्ण हो उठा। जन्म जन्मांतर की बात तो मैं नहीं जानता, किंतु आपके वंश के रक्त से जो अधिकार मुझे मिलता है, क्यों मैं उसका भी दावा नहीं कर सकता? कृष्ण दयाल ने कहा, फिर बहस? मेरे सामने बात का खंडन करते हुए तुम्हें लज्जा नहीं आती? क्या इसी को हिंदू कहते हैं? आखिर विलायती ठसक जाएगी कहाँ? मैं जो कहता हूं वह सुनो, यह सब बंद कर दो। सिर झुकाए गोरा चुपचाप खड़ा रहा। थोड़ी देर के बाद बोला, यदि मैं प्रायश्चित न करूं तो फिर शशिमुखी के विवाह में सबके साथ पंगत में बैठकर खा भी न सकूंगा। सहारा पाकर कृष्णदयाल ने कहा, तो ठीक है, उसमें भी क्या बुराई है, तुम्हारे लिए अलग से आसन लगा दिया जाएगा। गोरा ने कहा, तब तो मुझे समाज से भी अलग होकर ही रहना होगा। कृष्णदयाल ने कहा, वह तो अच्छा ही है। उनके इस उत्साह पर गोरा को चकित होते देखकर उन्होंने फिर कहा, अब यही देखो ना, मैं ही किसी के साथ नहीं खाता, न्योता होने पर भी नहीं। समाज के साथ मेरा भी भला क्या योग है? तुम जिस सात्विक भाव से जीवन जीना चाहते हो, उसके लिए तो तुम्हें भी ऐसा ही मार्ग अपनाना चाहिए। मैं तो समझता हूँ इसी में तुम्हारा कल्याण है। दोपहर में कृष्णदयाल ने अविनाश को बुला भेजा। आने पर उससे बोले, तुम ही सब लोग मिलकर गोरा को ऐसा नाच नचा रहे हो ना? अविनाश ने कहा, यह आप क्या कह रहे हैं? आपका गोरा तो हम सबको नचाता है, बल्कि वह खुद बहुत कम नाचता है। कृष्णदयाल बोले, लेकिन बाबा मैं कहता हूं कि तुम लोगों का यह सब प्रायश्चित व्रायश्चित नहीं हो सकेगा। मेरे उसमें बिल्कुल सम्मति नहीं है, वह सब तुरंत बंद कर दो। अविनाश ने सोचा, बूढ़े की यह कैसी जिद है, लेकिन इतिहास में इसके ढेरों दृष्टांत मिल जाएंगे कि बड़े बड़े आदमियों के बाप स्वयं अपने लड़के का महत्व नहीं पहचान सके। कृष्णदयाल भी तो ऐसे ही बाप हैं। व्यर्थ ही दिन रात ढोंगी सन्यासियों के साथ न रहकर कृष्णदयाल यदि अपने लड़के से ही शिक्षा ग्रहण कर सकते तो उनके लिए कहीं अच्छा होता। लेकिन अविनाश चतुर व्यक्ति था। जहां बहस का कोई फल न हो और मॉरल इफेक्ट की कोई संभावना न हो, वहां बेकार का जबानी जमा खर्च करने वाला वह नहीं था। इसलिए उसने कहा, तो ठीक है महाशय, आपकी राय नहीं है तो नहीं होगा, लेकिन सारा प्रबंध तो हो चुका है, निमंत्रण पत्र भी भेजे जा चुके हैं, इधर और देर भी नहीं है। इसलिए न हो तो यही उपाय किया जाए कि गोरा न जाए, उस दिन हम लोग ही प्रायश्चित कर लें। देश के लोगों में पाप की तो कोई कमी नहीं है।
कृष्णदयाल अविनाश के इस आश्वासन से बेफिक्र हो गए। कृष्णदयाल के किसी भी बात पर गोरा की कभी विशेष श्रद्धा नहीं रही। आज भी उसका मन उनका आदेश पालन करने की बात स्वीकार न कर सका। सांसारिक जीवन से भी जो बड़ा जीवन है, उसमें माता पिता के निषेध को गोरा मानने के लिए स्वयं को बाध्य नहीं समझता था। फिर भी आज दिन भर वह मन ही मन बहुत दुख पाता रहा। उसके मन में एक अस्पष्ट धारणा घर कर गई थी कि कृष्ण दयाल की सारी बात में कहीं कोई छिपा हुआ साम्य है, जैसे एक आकारहीन दुस्वप्न उसे सताने लगा, जिसे वह किसी प्रकार तोड़ नहीं सका। उसे ऐसा लगने लगा कि जैसे कोई एक साथ ही सभी तरफ से उसे ढकेल कर दूर फेंक देना चाहता हो। अपना अकेलापन आज उसे बहुत बड़ा होकर दिखने लगा। उसके सामने विस्तृत कर्म क्षेत्र था और काम भी बहुत बड़ा था, किंतु उसके साथ कोई खड़ा नहीं था। प्रायश्चित सभा अगले दिन होने वाली थी। तय यह हुआ कि गोरा रात को ही बगीचे वाले घर में चला जाएगा और वहीं रहेगा। जिस समय वह जाने की तैयारी कर रहा था तभी हरिमोहिनी आ खड़ी हुई। शेष कहानी अगले भाग में। दोस्तों, अगला भाग आखिरी भाग होने वाला है, इसलिए इस भाग को बिल्कुल मिस मत कीजिए। तो मिलते हैं आखिरी भाग में।